मैं हुसान एद्रिसी आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स मुंबई के बोरी वली में 2 अक्टोबर को एक हाउजिंग कॉलनी में अचानक से लिफ्ट गिर गई जिस हाथसे में एक 74 वर्षिय को गंभी चोटे आई थी कॉलनी वालों का कहना है कि बुजूर्ग जैसे ही लिफ्ट में चड़े वैसे ही लिफ्ट नीचे की और बहुत तेजी से गिर गई जिस कारण बुजूर्ग रतन पाटिल के हाथ पैर और सर पर काफी गंभी चोट आई थी उन्हें अस्पतार में भरती कराया गया था और 10 दिन बाद इलाज के दोरान उनकी मौत हो गई है पुलिस ने इस पूरे मामने को ADR के तहट दर्श किया है साथ ही पुलिस इस लापरवाही पर जाच कर रही है झाल है